Interviews का नाम सुनते ही, हम कितने भी qualified या experienced क्यों ना हो, we do get these little butterflies in our stomach. खास करके जब आप pressure हो, तो कुछ जादा ही nervousness होती है. और कही बार, पॉंटों के साथ ऐसा भी होता है, कि हम बहुत से interviews attend करते हैं, हमारा qualification अच्छा है, exams के marks अच्छे हैं, लेकिन फिर भी, we don't get that job. और हम उस job से बार-बार reject हो जाते हैं. ऐसा क्यों होता है? कभी आपने सोचा है? तो क्या होनी चाहिए हमारी body language interviews में? हमारा interview सिर्फ interview room में enter करते ही start नहीं होता है. आपका interview तब से start होता है जब आप उस organization के campus में enter करते हो, बिल्डिंग में enter करते हो, elevator से आप उपर जाते हो और reception में enter करते हो. वहाँ से आपका interview स्टार्ट होता है. आप आपका CV लेके काबिन में enter करोगे. बहुत ध्यान रखना चाहिए आपके walking का. आपकी walking straight और confident हो. posture बहुत ही important होता है. एक अच्छा posture, एक straight, confident posture ये बात communicate करता है कि आप confident हो, आप positive हो और आप healthy हो. कोई भी interviewer, किसी बिमार और weak person को hire नहीं करना चाहेगा. तो बहुत important है आपके posture से, आपके walking से, आप energetic और enthusiastic लगए. So, after you have made a confident entry in the interviewer's room, do not sit without the interviewer giving the permission. जब तक आपको बोलाना जाए, प्लीज बैठिये मत. वो आपको कहेंगे, have a seat, pull your chair, take a seat and say thank you. Sit down confidently and make a healthy eye contact with the interviewer. हम आपको कहेंगे हमारे बहुत से सेगमें में बात करते हैं. आपके eyes communicate करते हैं trust और confidence. अगर आप eye contact ना करो interviewers के साथ, और सवालों के जो जवाब दे रहे हैं, वो आप शायद nervousness के वज़े से नीचे देख रहे हो, या side में देखते हो, या कभी-कभी बहुत बार ऐसे हो जाता है कि हम ceiling के देखते रहते हैं, या पंखे की तरफ देख के जवाब देते हैं, या कुछ याद करने की कोशिश करते हैं. ये सब जो gestures होते हैं, वो काफी put down होते हैं, और nervousness और जो person confidence में low है, इसका एक strong indicator होता है. तो ध्यान रखिए कि जो भी सवालों के आप जवाब दो, एक smile के साथ और एक interviewer के साथ healthy eye contact बनाए रखें. आपका interview अगर एक से ज्यादा लोग ले रहे हो, कई बार ऐसे होता है, it's a panel interview. तीन या चार लोग होते हैं interview के बाख्त. तो इस बार eye contact सब के साथ कीजिए. सिर्फ एक ही व्यक्ती पे आपकी नजरे ना टिकाएं. बहुत जरूरी है कि आप बात करते वक्त, थोड़ा सा nodding करके हर एक person के साथ eye contact करें. जो व्यक्ती आपते question पूछे, उसके साथ एक response बाता है.